हलो फ्रेंट्स तो गर्मियों का सीजन आ चुका है तो हम लोगों कुछ ऐसी डिश बनानी चाहिए जो खाने में हमें रिफ्रेशिंग लगे और इसे बनाना भी इजी हो और साथी साथ हमारे डाइजेशन भी अच्छे से हो जाए तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ब नृडगे हिदा बनाने के लिए एक छोटा पर बुनंदी यहां पर मैंने लिए दही जिसे मैं आलका साज़का हायसी ब्लेंडर इसे ब्लेंड कर लिया है हरा धनिया उसमाने बारे काट लिया है साथ से आठ फ्रेश मिंट के पतिया जीरा जिसे मैंने तवे पे ड्राइ रोस्ट कर लिया है काला नमक, वाइट सॉल्ट और छोटी पिंच लाल मिर्ज पाउडर यहाँ पे मैंने पानी लिया है जी एकडम चील्ड है और यहाँ पे मैंने खाली बोल लिया है जिसमें हम रायता बनाएंगे सबसे पहले हम एक छोटे बोल में दो कब पानी गरम करने रग देंगे याद रहे हमें पानी को boil नहीं करना है हमें पानी को सिर्फ हलका सा गुनगुना करना है आप उंगली डल की temperature को चेक कर लीजिए एक बार और पानी एक बार हलका गुनगुना हो जाए इसके बाद हम इसमें बूंदी आड़ कर लेंगे गरम पानी में बूंदी डलने से क्या होगा बूंदी के अंदर जो भी excess oil या जो भी impurities है वो सब पानी में आ जाएगी और हमारी बूंदी एकदम fresh हो जाएगी उनको बूंदी दिखा देती हूँ बूंदी एकदम soft हो चुकी है इसलिए अब हम इसे strainer में strain कर लेंगे पहले मैं mixing bowl में दही एड़ कर लूँगी मैंने दही को हलका सा blender से blend कर लिया है जिससे की दही का texture बहुत ही smooth आता है अब मैं इसके अंदर एड़ कर लूँगी white salt फिर हम इसमें आड़ कर लेंगे लाल मिर्च हमें लाल में बहुत ही थोड़ी सी यूज़ करनी है हमें रायतेया color red नहीं करना है बिल्कुल भी अब हम इसमें आड़ कर लेते हैं काला नमक काला नमक digestion के लिए बहुत ही अच्छा होता है अब मैं इसमें आड़ करूँगी जीरा मैंने जीरो को हलका से दवे पे dry roast कर लिया है मैं यहाँ पे जीरे का powder यूज नहीं कर रही हूँ आप इस तरह से जीरे को डाल के देखिए रायदे में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है मैं जीरो को भून के अपनी हतेलियों के बीच में इसको crush करके इसके अंदर add कर लूँगी जब हम रायता खाते हैं तब उसके अंदर जीरे के जो pieces मुह में आते हैं उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और जीरा जो digestion के लिए भी अच्छा होता है अब मैं इन सभी चीजों को mix कर लूँगी अच्छे से आप इसके अंदर पानी डाल के इसकी consistency adjust करिए वैसे रायता ना ज्यादा गाड़ा अच्छा लगता है और ना ज्यादा पतला आप अपने खाने के हिसाब से इसकी consistency adjust कर सकते हैं और इन सभी ingredients को मिला के अच्छी तरह से mix कर दें रायता बनाने के और भी बहुत सारे तरीके हैं लेकिन यह तरीका मुझे सबसे इजी लगता है और हमारे यहाँ पर रोज कर्मियों के टाइम में लंच में रायता सबको पसंद है खाने में अब मैं इसमें आड़ कर लूँगी fresh mint leaves मैंने यहाँ पर mint leaves को अपने हाथों से इसे crush करके एड़ करा है इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है जब जो mint leaves मूँ में आते हैं खाते समय रायते बहुत ही refreshing होती है completely optional है अगर आपके बास mint leaves available है तो आप इसमें आड़ करें अधर्वाइस आप इससे skip कर सकते हैं हम इसमें डाल लेंगे कटा हुआ हरा धनिया थोड़ा धनिया हम रख लेते हैं जिसे हम कानेशिंग के लिए उस करेंगे और सभी इंग्डियंस को अच्छी तरह से mix क कर देंगे अब हम इसके अदर एड़ कर देंगे जो हमने बूंदी strainer में निकाल के रखी भी आप देख सकते हैं हमारी बूंदी बहुत ही tám अब आप इसको रायते में एड़ कर दीजिए और इसे हलकी हातों से मिला लीजिए और हमारा रायता बनकी बिल्कुल तयार है इसे अपने हलकी हातों से इसको मिक्स कर लीजिए हमारा रायतबन की बिल्कुल तयार है मैंने रायतबन ग्लास में सर्व कर लिया है आप इसे ग्रीन को रेंडर डालके गानिश करें और पर्सनली ये मेरा ओल टाइम फेवरेट है इवन मेरी फैमिली को भी बहुत पसंद है हम लोग इसे रोज लंच के टाइम गर्मियों के इससे हमारा डाइजेशन भी इंप्रूव होता है और ये खाने में तो बहुत टेस्टी लगता ही है आप देख सकते हैं ये कितना मस्त दिख रहा है तो आप इसे बनाके जरूर जरूर ट्राइ करें गर्मियों के मौसम में और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मे ये रेसिपी के लेटेस्ट अप्डेस मिलते ना है थैंक यू